संस्कृत में एक कहावत है, आत्मवन मन्यते जगत। मतलब जैसा हमारा सोच है वैसा हम इस जग को देखते हैं, है ना। तो प्रश्न है यह ऐसा है कि, कि कृष्ण जो है वो राधा रानी को प्रेम करते हैं लेकिन रुक्मिणी के साथ विवाह करते हैं, कि क्या ये हमारा जीवन का कहानी भी ऐसा है? एक किसी को प्रेम करते हैं और दूसरे किसी के साथ शादी करते हैं। तो यही कहते हैं आत्मावन मन्यते जगत, कि हम सोच रहे कि हम जैसे हमारे साथ जैसे हो रहा है तो वैसे भगवान के साथ भी हो रहा है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। हमको याद करना चाहिए कि भगवान कृष्ण जो है वो परम पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है। उनका कोई अच्छी ऐसा रूल्स या मॉरल कोड या नैतिक का ऐसा कुछ बंधन नहीं हुआ, हाँ? भगवान जो है, भगवान का रिश्ता है गोपियों के साथ या द्वारका रानी के साथ, ये हमेशा शुद्ध है, हमेशा सर्वश्रेष्ठ है। क्योंकि जितना भी चीज़ इस दुनिया में जो भगवान से प्रकट हो जाते हैं ना, ये सारी चीज़ जो है भगवान का शक्ति है। और भगवान अगर अपने शक्ति को आस्वादन करते, अपनी शक्ति को आदान प्रदान करते, इसमें क्या गलत है? उल्टा अगर हम जो है जीवात्मा, हम किसी दूसरे के साथ एंजॉय करने का प्रयास कर रहे हैं, हाँ, कोई व्यक्ति या कोई स्त्री या कोई भी वस्तु, वास्तव में हम भगवान श्री कृष्ण का शक्तियों को आस्वादन करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, तो गलत हमारी है। क्योंकि भगवान अगर अपनी खुद की शक्ति को एंजॉय करने, इसमें क्या गलत है? अगर कोई अपने प्रॉपर्टी को एंजॉय कर रहे हैं इसमें कुछ गलत नहीं, लेकिन अगर किसी और दूसरे वाले का प्रॉपर्टी को एंजॉय करने का प्रयास कर रहे हैं, ये तो गलत है। फिर भी ऐसे क्यों लीला करते हैं कि वृंदावन का गोपियों हैं और द्वारका का पट्टरानी है? तो इसका आंसर जो है रसा। रसा मतलब रुचि, रसा मतलब टेस्ट, स्वाद। भगवान जो है रसराज है, वो अलग-अलग प्रकार के स्वाद आस्वादन करना। तो वास्तव में दो प्रकार के स्वाद हैं। पहले हम देखेंगे जो वृंदावन का पट्टरानी है, सॉरी जो वृंदावन का गोपियों जो है, यही रस जो है परकीय रस कहते हैं, जिसमें गोपियों आ, एक बाहर के दृष्टि से जैसा शादी हो गई है ना दूसरे के साथ, उनका जो जितना भी गोपी का पुरुष या ज्योति गोपियों का पति जो है वो सब एक्चुअली भगवान का विस्तार रूप ही है। क्योंकि इस परकीय रस में एक आ, एक प्रकार की टेंशन, एक प्रकार की चिंता आ जाते हैं कि कोई पकड़ेंगे हमको, कोई जानेंगे तो कैसे हैं, कोई पता ना जाए। तो ऐसा इतना टेंशन छुपाने का ये कि इसे भी एक प्रकार की रस है। और दूसरा हम देखेंगे कि द्वारका का रानी के साथ है, पटरानी के साथ है, ये तो शादीशुदा ओपनली है, खुला खुला हम सबको पता है ये शादी है, तो भगवान इनके साथ कैसे आदान प्रदान करते हैं। तो हर पटरानी के साथ भगवान का सुंदर महल बनाए हैं, सुंदर सुंदर महल दिया गया गया है और सारे पटरानी में दस दस बच्चे हैं, एक एक बेटी हैं, भगवान ने ऐसा दिया। और साधारण दृष्टि से हम देखें तो भगवान ऐसा नॉर्मल गृहस्थी का जीवन, संसारिक जीवन जैसा जी रहा है। तो ये भी रस है उसमें, ये कहते हैं स्वकीय रस। ये दोनों रस को आस्वादन करने के लिए यही हमारे रसराज भगवान श्री कृष्ण है, उनका ही शक्ति है। इसके दोनों रस के अंदर भी और दो विभाग है। एक विभाग जो है हम देख सकते हैं जिसमें भगवान का प्रेमिका जो है, आ, आ, जो भी है गोपियों या पटरानी है, उनका स्वभाव है जो थोड़ा शांत है। जो भी भगवान बोलेंगे वो सुनेंगे, वो उल्टा नहीं बोलते, है ना। भगवान जैसे चाहिए वैसे ही देते, शांत रहते, है ना। बहुत शांत पत्नी है, शांत गोपी है। तो वृंदावन में कौन है ये, किसका पक्ष है? ये चंद्रावली का पक्ष है। और दूसरा साइड हम देखें वृंदावन में राधा रानी है। राधा रानी थोड़ा हटके है, है ना, उल्टा बोलते, मान लीला करते, तो कृष्ण उसके पीछे पीछे भागते, है ना। चंद्रावली जो है भगवान के पीछे भागते और भगवान जो है राधा रानी के पीछे भागते। तो ऐसे भी दो प्रकार के रस हैं। कभी कभी जो बहुत हर चीज़ सुनते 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 बोरिंग हो जाते हैं। कभी कभी थोड़ा चैलेंज चाहिए, आप भी उल्टा बोलो, आप भी थोड़ा नहीं मतभेद करो, तो उसमें रस आ जाता है। तो वही चंद्रावली चंद्रावली और राधा रानी जो है उनके विस्तार रूप में द्वारका में आते हैं। तो चंद्रावली चंद्रावली का विस्तार रूप जो है रुक्मिणी बन जाते हैं। रुक्मिणी भी थोड़ा हटके हैं, भगवान का मेन रानी है द्वारका में। और राधा रानी जो है उनका विस्तार रूप है सत्यभामा है, ये थोड़ा हटके है द्वारका में। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि सारे लक्ष्मी, सारे द्वारका रानी हैं, ये सारे जो है गोपियों से का विस्तार रूप है और सारे गोपी जो है राधा रानी से आते हैं। तो भगवान भी इस तरह से बहुत सारे अलग अलग रस आस्वादन कर सकते हैं। वृंदावन में गोप जैसा आस्वादन करते हैं, मथुरा में मथुराधीश बन जाते हैं, द्वारका में द्वारकाधीश बन जाते हैं, कृष्ण है राजा जैसे हैं। तो ये याद करना चाहिए कि भगवान जो है उनका क्षमता है कि सबके साथ पूर्ण तरह से आदान प्रदान करने के लिए, है ना। तो गोपियों के साथ, वो द्वारका रानी के साथ, गोप के साथ भगवान का पूर्ण क्षमता है कि आदान प्रदान करने के लिए। इस दुनिया में हम देखें यार कि कोई व्यक्ति है, उसके पास दो प्रेमिका है, है ना। तो ये एक प्रेमिका के अंदर इससे इसी इसी चीज़ को पसंद करते हैं और दूसरा प्रेमिका के दूसरी दूसरी चीज़ को पसंद करते हैं, लेकिन वो दोनों एक साथ में आदान प्रदान नहीं कर सकते। थोड़ा बहुत यहाँ का, थोड़ा बहुत वहाँ का, बराबर ना। लेकिन इस इसके कारण हम कंपेयर, तुलना नहीं कर सकते कि हम और भगवान है, है ना। हमारा जो क्षमता है बहुत कम है।
तो अगर हम आत्मवन मन्यते जगत इस लीला के से के साथ देखेंगे तो हम भी सोचेंगे भगवान जो कर रहे गलत है हमारे जैसे, लेकिन ऐसा नहीं है। भगवान का इतना सुंदर दिव्य लीला है और इस दिव्य लीला भले वो वृंदावन का लीला या मथुरा का लीला या द्वारका लीला, ये सुन के भक्तों का हृदय जो है निर्मल बन जाते हैं, शुद्ध बन जाते हैं। तो ये शक्ति है भगवान का, कृष्ण कथा है। और कभी भी हम सोचना नहीं चाहिए कि हम जैसे ही भगवान भी किसी और को प्रेम करते और दूसरे के साथ विवाह किया, ऐसा नहीं होगा। हरे कृष्ण।